क्लास 4 एकसराइस 3.2 आज हमने क्लास नंबर करना सिखेंगे हमें इक नंबर्स दिये हुए हैं उसमें हमारे कुछ नंबर्स मिसिंग हैं कैसे हम identify करें कि हमारा कौन से desert missing है तो यह हम देखते हैं कैसे देखेंगे हम देखें आपके पास five pencils है और आपने कुछ pencils अपने friend को देदी ठीक है अपने company के ऐसे ही देदी अब आपके पास three pencils है तो और क्यासे करते हैं तो नाएगे five minus three is equal to two that means आपने two pencil दिया तो यह हम करते हैं जो इनका total sum है तीनों नमबर का total sum है उसमें से जो ones का sum है ones tens hundred thousand जो total sum है उसमें से हम देखते हैं इन दोनों को plus करके माइनस करेंगे तो हमें missing number मिल जाएगा कैसे मिल जाएगा देखो two plus five क्या होता है seven यह हमारा है यहांपर two है two का means हमें one carry लिया तो यहांपर हमारा क्या होग है seven से छोटा है seven से छोटा है two so इसका मतलब यहांपर हमारा यह two नहीं है twelve है five same यहांपर देखते हैं अब यहांपर हमारा one missing carry लिया ताहा में वह plus करके total check करना है one plus one two plus four two four plus five nine तो हमारा ठीक होगा five plus six eleven यहांपर आपकर क्या number होगा जो हमें 11 ही मिले मैंने आपको बताएगा कि अगर किसी number में zero को plus करते हैं तो हमारा numbers में कोई change नहीं होता है तो यहांपर हमारा zero missing number हो गया तो जीरो यहांपर हमारा 11 तो हमारा one carry कहां होगा यहां थाउजन के कॉलम में थाउजन के कॉलम में होगा कि करके देखते हैं one plus three four plus two six और हमारा grand total कितना है nine nine में से हमारा six को minus करेंगे तो हमें मिल जाएगा हमारा missing number three चीक है अब देखे ध्यान दीजिए अगर हम zero में किसी भी number को plus करते हैं तो हम number पर कोई भी fact नहीं होता है itself number हमें मिलता है same bohi number हमें मिलता है या वो one digit number हो या two digit number हो या three digit इतनी भी digit का number हो number में zero को plus करने से कोई fact नहीं पढ़ता है second अगर हम number के हमा order of number change करते हैं सो अभी हमारे sums में कोई fact नहीं पढ़ता है देखें आप seven six three two one okay one two one one यह पास दो नमबर है तुक हम दो नमबर में हमारे चुपर प्लस करके देखते हैं two plus one three three plus one four six plus two eight seven plus one eight clear होगे अजर को ठीक है अब अगर मेंट के order change करते हैं क्या करना है order number of order में चेंज कर दिया उपर वाला नीचे लिक्तों नीचे वाला उपर लेक्तों तो क्या इनके sums में कोई फर्क पड़ेगा one two three seven thousand six hundred thirty two ठीक है प्लस करके देखते हैं one plus two three one plus three four two plus six eight one plus seven eight दोनों कहां से sums हमारा equal है that means हमारा अगर number of order change करते हैं कोई pack नहीं पड़ता है ऐसे ही आप इसमें five visit number को भी प्लस कर सकते हैं five visit number ठीक है हम यही पे इसको five visit number दनाते हैं five visit number को हम कैसे प्लस करने हैं ठीक है यह हमारा five visit number हो गया अब हम इसे प्लस करते हैं so same procedure होता है इसमें भी हमें किसे start करता है one से ही start करने होता है two plus four six two plus two four one plus three four eight ठीक है हमारा number one visit हो two visit हो three visit हो four visit हो या five visit हो हमें किसे start करना होता है हमें always one से start करना होता है once ten hundred thousand ten thousand ऐसे हमें आगे बढ़ना होता है प्लस करने के लिए ठीक है Sydney सब्सक्राओई प्लस करना है अगेत